प्रिष्ण चुनियाए निरे भाड़े नटना गर कुंद की हाड़ी फिछने पनए याथे दिर्दारे कुंद क्ना गर कुंद की हाड़ी प्रिष्ण ओरे की हाड़ी प्रिष्ण गएगर कुंद की हाड़ी हरे पिस्ना पिस्ण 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 बिष्ण गडता चुनियाद नटना गर किष्ण आवरी प्रिष्णा, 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 प्रिष ते लो inaug filsoney pumps आ ए सही इं ए नुदूंहें हमने क्रिश्ना KP्रि मुष्नम्ना Cinnamon मुष्नमा भामनिया् मैं खृष्न प्रेम प्रध हाते श्ली स narciss डीन नाम ने गौत् विसे नमा据 तप्तकांचन गौरांगी श्री राधे ब्रिंदावनेश्वरी स्भानुसुते देवी प्रनमामी हरी प्रिये। हे कृष्ण करुणा सिंधो दीन बंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत स्री राधा कांत नमस्तुते। स्री चैतन्य मनोभिष्टम स्थापितम जे नभूतले सोयम रूपह कदा महियं ददाते स्वापदांतिकम। वांचा कल्पतरुभ्यस्चा कृपासिंधुभ्ययेवचा पतिता नाम पावने भ्यो वैस्नमे भ्यो नमनमाम। जयश्री कृष्ण चैतन्य प्रभुनित्यानन्द स्यद्वाइत गदाधर सिवाशादि गोर्भाक्त बिंदा। अम नम्ण भगवते वासुदेवाया Aum Namo Bhagavate Vāsudevāyā Aum Namo Bhagavate Vāsudevāyā evam gate thasudyumne manurvaivaśvataḥ sutte putra kāmas tapas tepe yamunāyam satam samahā evam isprakār गate tapasya ke liye बन में चले जाने पर अथा अब सुद्यumne सुद्यumne मनुहु मनु महराज ववस्वताह विवस्वत के पूत्र सुते पुत्र के पुत्र के चले जाने पर पुत्र कामह पुत्र प्राप्त करने की कामना से तपह तपस्या तेपे किये यमुनायाम यमुनाजी के तठ पर स्टम एक्सव समाहा बर्स तक श्री लशुक्देव को स्वामी कहते हैं महाराज परिक्षित से जब सुद्यूम ने तपस्या करने के लिए बन में चले गए तब विवस्वान के पुत्र स्राधदेव महराज जमुना में सौ वर्सों तक तपस्या किये पुत्र की कामना से सुद्यूम सुद्यूम ने क्यों बन में चला गया क्योंकि वह एक महिना पुरुस रहता था और एक महिना इस्त्री तो इस्त्री होने पर वह एक महिना च्छीप करके अंतःपुर में रहता था घर में रहता था सुद्यूम ने के बारे में ऐसी कथा शुक्देव को सामी कहे कि जब वहा इस्त्री के रूप में था तब बुद्ध से उसने पूत्र को जन्म दिया जिसका नाम हुआ पूरुर्वा और जब वह पूरुष रहता था तो उसने तीन पूत्र उत्पन किया अपनी पत्नी से तो वह पती भी बना और पत्नी भी बना शरीर ये कहीं था लेकिन उसका रूप बदल जाता था उतकल, गय और विमल ये तीन पूत्र हुए तैसे सभी बाते नहीं लिखी जाती है लेकिन समझ लिया जाता है कि उसका विबाग हुआ होगा फिर उसने कई बर्षों में तीन पूत्र रुप्पन किया पर फिर भी जंता और संतूष्ट थी कि क्योंकि एक महीना वो गायव रहता था कई चीप करके इस्त्री के रुप में रहता था कहीं का मतलब भवन में नहीं वहीं राजभवन में हीं तो इस कारण से जन समदाय को असरद्धा थी जो भी हो अपने पूत्र को पुरुप महराज को राज़ दे करके सुदुन बन में चले गए फिर यह अभी प्रशन होता है कि वह तीन पूत्र के राज नहीं लिए वो दूसरे परंपरा में थे और पुरुप महराज को तो मा थी तो उसने पुरुप महराज को राज दिया और अन्य बच्चों को लड़कों को भी राज दिया तब तो तो है एक प्रकार से देखा जाए तो मनु महराज का बन सहीं समापत हो गया अब वो रियल है पूत्र की कामना उनकी पूरी नहीं हुई पहले चाहे थे कि हमको पूत्र हो लेकिन पूत्री हो गई और वो भी फिर बाद में सुदुम ने बन करके जब बन में चला गया तप करने के लिए तब मनु महराज पूत्र कामना से तप किये सौव बोरसों तक ऐसा स्रीमत भागवतम में कहा गया है कि बैदिक काल में जिन पूरुषों को जिस व्यक्ति को पूत्र की कामना होती थी वो पहले तपस्या करता था अनेक नियमों का पालंग करता था सुद्ध संतान उत्पन करने के लिए कई प्रसंग में हम लोग पाते हैं जैसे प्रचेता लोग तप करने गए पिता दक्ष ने इसलिए उनको भेंजा कि वे जा करके भगवान से सक्ती प्राप्त करेंगे ग्रिहस्त बनने के लिए कुछ नहीं मिलता और पहले लोग तप करते थे आज के जुग में तपसया नाम की कोई चीज किसी को नहीं सिخाई जा रहिज बच्चों को कभी नहीं सिखा जाता है कि तौप करो तौप का मतलब भी नहीं जानते हैं और सिखाने वाले मता पिता कोहीं बुद्धी नहीं है कि तौप क्या है तौप कहते हैं इंद्रियों का निग्र अंक है कान नाक रस्टने और आँक यह सब जितने भी हमारी ग्यानिंद्रिया हैं इनकी विशेओं के तरफ प्रववनता होते हैं विशेओं के तरफ जुकी रहते हैं तो उनको विशेओं से रोक करके और अच्छे कार्ज में लगाना या कम से कम उनको रोक देना गलत विश्यों से इसको तपस्या कहा गया है जैसे वाणी से गलत बात नहीं बोलना, दुसरे का अहित करने वाला बचन ना बोलना, दुसरे का चीत दुखाने वाली बात ना बोलना, इसको श्री भगवान ने गीता में बचन का तौप बताते हैं। प्रिय हितम च जत, सत्य बोलना, किसी को उद्वेग में डालने वाली बात ना बोलना, जिसे हमारी बात से कोई दुखी हो, चिंतित हो, ऐसी बात नहीं बोलना, और प्रिय बात बचन बोलना, तथा हीत करने वाली बात बोलना, शास्त्रा भ्यसनम चाईवा, और शास्त्र का अभ्यास करना, श्रिमत भागवतम पढ़ना, उपनिशद पढ़ना, अभ्यासनम कार्थ है, बारम बार पढ़ना, नियम से रोज रोज पढ़ना, इसे वाणी का तप का आ गया है, भगवत गीता में स्री भगवान बलते हैं, तो आज के जूग में इस तप का कोई पता ही नह बुद्धी भी कम होती जा रही है, और कोई ब्रिलियंट नहीं है, आप कह सकते हैं कि नहीं नहीं, एक से ब्रिलियंट लोग हैं, कम्प्यूटर जानते हैं, यह जानते हैं, कम्प्यूटर भर जानते हैं, कम्प्यूटर में जो कुछ है, वही है, उनके दिमाग में वह किसी को जोडने को कहिए जल्दी में, जल्दी में जोडने को कह दिजे कि यह बताओ कि साथ कितना होगा, तु पहले सोचेंगे, सोचना पड़ेगा, वह भी कोई-कोई नहीं बता सकते हैं, वह कॉम्पीटर से यह काल्कुलेटर से जोड़ेंगे, तब बताएंगे, ऐसा आख से पर अस्थिती हो गई तो बिर्लियेंस कहा रहा क्या थेज रहा लोगों में। इसलिए तेज नहीं है कि मन एकाग्र नहीं है, मन की जो स्वभाविक सक्ती है, वो सुप्त है, वो जाग्रत तब होती है जब मन से अच्छा संकल्ब विकल्ब होता है और इंद्रियां समाहित हो करके सुभ आश्रे में जाती हैं, जैसे भगवान के रूप में, भगवान के ल उपकार सोचने में मन जब लगता है, यह इंद्रियां लगती हैं, तब इसको कहते हैं, वो समाहित होती हैं, एकाग्र होती हैं, एकाग्र होने से उनकी सक्ती, कोटी गुना बढ़ जाती है, यह उपाय है, अतह जो ब्यक्ति ग्रिहस्त बनना चाहता था, वो भी तप करता था, ब्रमचारी तो तप करते ही थे, यह जिने सन्यास लेना होता था ब्रमचार के बाद, तो वो तो तप करते ही थे, तप ही उनका सबसे बड़ा बॉल होता था, पर ग्रिहस्तों के लिए भी तप अनिवार्ज, तो महराज मनु तप किये, पुत्र कामस तपस्ते पे, किये, कहां किये तप, जमुनायाम, जमुना में, यह जमुना नदी प्रसिद्ध है, जो इस महानगर को चुकर कहीं बाती है, यह, महाभारत में इस नगर को खांडव प्रस्त कहा गया है, यह महाराज जुधिस्ठीर की राजधानी थी, महाराज जुधिस्ठीर के पूर्वजों की जो राजधानी थी, वो थी हस्तिनापूर, हस्तिनापूर यह मेरठ के पास है, आज भी है, भारत के प्रथम प्रधान मंत्री, पंडी जवाहरलल नहरू, हस्तिनापूर को विक्षित करने चाहते थी, इनका प्लान था, किसी कारन से विक्षित नहीं हो सका, तो हस्तिनापूर वहां था, पूर्वण्स की व राजधानी, और आप लोग ने सुना होगा कि जब एक बार धिर्तराष्ट महराज जुधिस्ठीर से कहें कि बेटा, हमारे पूत्रे सौ हैं, और तुम लोग पाँच हो, तुम लोग भ तो ये हस्तिनापूर की राजधानी संकिर्ण पड़ रही है, छोटी पड़ रही है, अताह तुम लोगों के लिए, मैं एक बहुत सुंदर भवन बनवाया हूं, वारणावत में, इसी का उल्लेकुन ने किया, जो खंडव बन में है, खंडव प्रस्त कहा दाता था, तो इसलिए महराज और उनके भायों के जलाने का प्रयास किया, वे जलो नहीं, बाद में जो लोटे द्रवपदी से बिभा करके, तो इसके बाद महराज धिष्णी ने स्वैम ही अपनी राजधानी खंडव प्रस्त में बनाया, और चुकि यह इंद्र का बहुत प्रियास्था इसलिए से इंद्र प्रस्त भी कहते हैं, इंद्र प्रस्त, प्रस्त था, कार्चत प्रक्रिष्ण रूप से था, जहां इंद्र रह है, इसको इंद्र प्रस्त कहते हैं, तो यह महराज धिष्ठिर के राजधानी है, हस्तिनापुर गंगाजी के तट पर है, और इंद्र प्र प्रवास्त जमनाजी के तक पड़ हैं। और यहीं से स्री जमनाजी तेरी ब्रज छेत्र में जाती हैं। बहुत पवित्र नदी हैं। कई भजन करना हो, सुभ काम करना हो, तो सबसे पहले अस्थान का चुनाव करना पड़ता है। ओचित अस्थान हैं। जो हमें तपस्या में फल दे मेरे तपस्या को सार्थर करें, हमारे प्टब करें तो अस्थान देखा जाता है। जैसे कोई वैक्ति कोई कात्षानाः खुण ना चाहता है तो तो देखता हैं। कच्छा माल ठीक से मिलेगा, जल मिलेगा, पानी मिलेगा, और यहां से तयार माल को अच्छा से डिस्टिबूट किया जा सकता, वह स्थान देखेगा, ऐसा तो नहीं करेगा, उसे धान की खेती करनी है, तो जाकर के राजस्थान में करेगा, ऐसा नहीं करेगा, वहां पानी की जो रेक्ति चाहता है जीवन में उतकर सफलता, सुभुकर्मों के फ़ल को अच्छी तरह से प्राप्त करना चाहता है तो उसे सबसे पहले देश का चुनाव करना होता है। ऐसे सास्त्रों में कहा गया है कि गंगा जी का तर्ट और जमुना का तर्ट सबसे पवित्र छेत्र है, सुभुकर्मों का फ़ल देने वाला हजारों गुना फ़ल देता है। समाह, समाह का अर्थ वर्ष से और सत्रम सव, एक सव वर्ष से तप किये। यह सब केवल कथा मात्र नहीं है यह सक्त है और प्रतेक बेक्ति को जीवन में कुछ दिशा निर्देश करता है। सिर्मत भागवतम ऐसी कथा नहीं है कि बस केवल कहानी मान कर सूना जाए और ऐसे रहा जाए। इसमें जीवन के लिए प्रणा है। मनु महराज पुत्र कामना से तौप किये। आज के जुग में कोई सोच सकता है। सोचे कि हमें विवाह करना है और हमें जोगी पूत्र पैदा करना है। इसके पहले हमें ब्रह्मचार्ज का पालन करना चाहिए। अपने इस सक्ति को बाहर नहीं जाने देना चाहिए, अपने बाणी को, अपने आख को, कान को, संयमित रखना, भगवान का भजन करना, इसको तप कहते हैं, उन्होंने पूत्र प्राप्ति की कामना से तप किया, और वो भी सौव वरसों तक, आज के जुग में मनुष्य को इन सब बातों से सिखना चाहिए, तप करना है, तप हमारे जीवन का अभीन अंग होना चाहिए, जैसे हम खाते हैं, पीते हैं, शांस लेते हैं, इसे तप करना, मतलब इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाना, भगवान का नाम जब करना, भगवान का दर्शन करना, उनकी कथा सुनना, उन्हें प्रणाम करना, एकादसी का उपवास करना, इस सब सिखना चाहिए है तप, सिर्ला प्रहुप आजे कहते थे, कि चार नियम का पालन आज के जुग में यही बहुत भारी तौप है, नो मीट इटिंग, मांस वास्तों में नो खाय कोई ब्यक्ति, जो लंपत बदमास आदमी है, मांस नो खाय तो माना जाएगा कि वो तपस्वी है, इतना स्टंडर गिर क्या किया जाएगा, और वो भी नहीं करते हैं, मांस खाते ही जाते हैं, मांस नहीं खाना एक तौप है, नो मीट इटिंग, नो गैंबलिंग, जुवा नहीं खेलना एक तौप है, और नो इंटोक्सिकेशन, सराब नहीं पीना, तो जो ब्यक्ति सराब नहीं पीता है, वास् खास करके शराद पीने की आदत हो और शराद छोड़ दे तब तो प्रकृति को ही पार कर गया है, माया को पार कर गया है, इसा बहुत भारी-भारी तौप है, और नो इलिशिट सेक्स, अपनी पत्नी के अत्रिक्त, कभी भी सौपन में भी किसी इस्त्री के साथ कोई संभाद नो होना, या भी यह बहुत बड़ा तौप है, इन सब को तौप कहते हैं, सिलप्रभुपाजी ने बहुत प्रैक्षिकल बताया है, यह तौप है, और उस पर प्रयादी भगवान के सौनमाला का नाम जब किया जए, तब तो ऊपरण ने प pickles अनल्या ने ने सब किया जाए, तब व घञ परण तप है, तब तपो, दिव्व्यं प्टृकायन सत्रम सुध्यत। ने सत्रम सुध्यत। यह बहुत hooten है रर्दय सुधियत। प्र्दय तपो दिव्यम पुत्र का जे नसब। भागवान विषभ देव भागवात पंचम असकंद के पांचमय ध्याय में कहते हैं अपने पुत्रों को कि बेटा यह सरीर भोग भोगने के लिए नहीं है, नायम देह अनायम देहो देह भाजने लोके कस्टान कामाना रहते बिट भु कि बहुत मेहनत करके भोग अर्जन के लिए नहीं है, यह भोग जो दुनिया में आदमी कहता है भोग यह तो बिट भुजाम है, यह तो गाउं के जो सुवर हैं मौल भोजन करते हैं उनको भी जाता है बिना परिश्रम तो फिर ऐसे कंडम भोग के लिए परिश्रम किया दा प्रस्षार का का है। कि ईभ्वो आप पित्व अनुटह नहीं है। ए क्या करना चाहिए। ता बीज हो कोते हैं तपो दिभ्यम। भागव्ण इश्रादेव कोहते हैं ज vagyब दिव्वय कुर्णिय तप करना चाहिए। दिव्य क करने से हृदह सुध होता है। अबी जब सुद्ध होता है तो उसमें भगवान का अस्मरण होता है, और भगवान का अस्मरण अनंत सुख देता है, इसको ब्रह्म शुख करता है. मनु महराज के संतान परंपरा के विशय में महराज परिक्षित का प्रस्ण है और सिल्व सुखदेव को सामी इन प्रस्णों का उतर देते हुए मनु महराज के प्रथम पुत्रे सुदुम्य की कथा का है और इसके बाद इसके बंद में चले जाने के बाद अब अन्य पूत्र प्राप्त करने की इक्षाव उन्हने किया तब तप किया तप करने के बाद फिर वे अपने घर लवटे और वहाँ आ करके उन्हने भगवान का पूजन किया सुलशुर्देव वशामें इसको कहते हैं ततो यजन मनुर्देवं अपत्यार्थम हरिम प्रभुन इक्ष्वाकू पूर्वजान पुत्रान लेभे स्वशाद्रिशान दस ततह तपस्या सव बरस करने के बाद अपने घर आये और बहुत बड़ा जग्य किया भगवान की प्रसन्मता के लिए भगवान की पूजा किये अपत्यार्थम अपत्य प्राप्ति के लिए अर्था आते पुत्र प्राप्ति के लिए किसकी आराधने किये हरिम प्रभुम जो पूत्र देने में या किसी भी विशय में समर्थ है ऐसे भगवान विश्णू का पूजन किया पूजा किया तपस्या किया और तपस्या के बाद भगवान की पूजा किया तो भगवान की पूजा के प्रभाव से उन्हें दस पूत् संदर थे से दस पूत्र प्राक्टिके, जिनमें reproductive पुष्वजों पूछी सबूधत संदर श्वyang फूरुजuuuu जोग नहीं था किसी को पोली हो गया हो, किसी को कुछ हो गया, नहीं। अश्कल तो यह कहीं पूत्र, दोही पूत्र होता है, उसमें भी कोई न कोई लोग रहता है। क्योंकि विभा के पहले पुरुष याष्टरी नियमों का पालन करते नहीं। शुद्ध स्वस्थ संतान के लिए तपस्या जरूरी है, भगवान की भक्ती जरूरी है। तो दस पूत्र प्राप्त के जिनके नाम पहले बताये गये हैं, इक्ष्वाको निर्ग सर्याती दिष्ट दिष्ट करूश कान नरिश्यंतं प्रिशद्रंच नभगम्च कविन विभू। यह दस पूत्रों के नाम है एक्ष्वाको नरिग सर्याती दिष्ट दिष्ट करूश नरिश्यंत प्रिशद्र नभगम्च कविरू। यह दोस पुत्र हुए तो इसमें से इस अध्याय में साथ पुत्रों के विशय में प्रवचन कर रहे हैं सुब्देव गोस्वामी महाराज मनु के साथ पुत्र को क्या क्या पुत्र प्राप्त हुए कौन-कौन नाम हुआ तो सबसे पहले है प्रिसाद्र से चालू कर रहे हैं प्रिसाद्र प्रिसाद्र मनु महाराज के यह पुत्र हुए प्रिसाद्रस्तु मनु पुत्र गोपालो गुरुनाकृता गुरु वसिष्ठ देव ने मनु महाराज के प्रिसाद्र नामक पुत्र को गोपाल बनाया यहाँ छत्री है लेकिन इनको गोपाल बनाया गोपाल है का अर्थो गाय का पालंका नोलग यह यह कहिए कि गव विभाग काव प्रोटेक्शन का मंत्री बनाया यह ऐसे के गोपाल गायों का पालन करना बहुत बड़ा काम है वास्ता में मनु महाराज के इस पुत्र प्रिसाद्र को गुरु जिने बसिष्ठ जिने गोपाल बनाया वह देखने इसकी जोग्यता कि गायों की लक्षा अच्छी तरह से करेगा और राजा का पुत्र होते विए भी प्रिसाद्र रात भर जब सोते नहीं थे पहले ऐसी दसा रहते थे कि गोवों के लिए पूरा महल नहीं बनाया जाता था यह उनके लिए उपयुक्त नहीं है वे बन में चरने जाती थी और आती थी खिड़क में रहती थी खिड़क को ही चारो तरफ से घेर दिया जाता था गोवों को अच्छा लगता है हावा लगना सुध हावा लगना पानी सुध मिलना तो ऐसे जगह पर गोवें रखे जाते थे जिसको ब्रज कहा जाता था अथा गोस्ठ कहा जाता था गोवसाला था तो पृषद्र रात भर सोते नहीं थे गोवों के रख्षा के उनका जिम्वाली थे रख्षा से तापर जाए कि हिंसक जीव जैसे बाग, सिंग, आदी इनको ना खा जाए पहले बाग, सिंग भरे रहते थे जंगल में और उनकी भी रख्षा के जाते थे कोई ब्यर्थ उनका बद नहीं कर सकता था आज के जुग में लोगों को चिंता होने लगी है कि कुछ काल के बाद एस अब इस पेसी जोनिया नहीं रह पाएंगी जिस तरह से लोग हनन कर रह कुछ काल के बाद योनिया समात्त हो जाएंगी कई ऐसे पक्षियों की योनिया हो खतम हो गई देखने को नहीं मिलते हैं जैसे पहले हम लोग देखते थे गीध हकास में बुरते थे और जहां तहां बाइठते थे बड़े-बड़े पेणों पर और मरे हुए पसु को खाते थे मांस खाते थे लेकिन अब ये दुस्ट आदमी जीवित ही पसुओं को काट करके खा जा रहे हैं तो गिधों के लिए कोई आहार नहीं बचा विचारे देश छोड़े ही दिए दिखाई नहीं पड़ते हैं ऐसा हमने कई गाउं में देखा कि गिध का पता नहीं अब उन मनुष्य के आकार में मांस खाने वाले ये खा रहे हैं उनको मांस मिलता नहीं पसुओं को काट काट करके सारी दुनिया में सपलाई करो और कंटेनरों में भर भर करके ये अब्यापार चाला है इसको उतकर्स मान रहा है मानो समाज हम बहुत विकास कर रहे हैं और जांत्रि करना और मांस बेचना चमड़ा बेचना आप देख सकते हैं कि इस स्रिमत भागोता में किस तरह से एक राजा के फूत्र को गवरक्षा में लगाया गया और रात भर वेचार सोता नहीं था विराशन से बैठता था विराशन का अर्थ पैर को मोड करके एक ही साथ और हाथ में अस्त्र ले करके गद या तलवार जो कोई बेती बैठता है तो इसको विराशन ब्रत कहते हैं भीरका आशन के खड़ा होने में थोड़ी भी देर न लगे और निद्रान न आया गए रात भर पालया मास गाज यतो रात्रयम विराशन ब्रत वे रात्री भर जग करके विराशन ब्रत क्या उचाई है उस समय पस्वों के प्रति कितना कितनी हमदर्दी थी और विशेश करके गाय के प्रति राजा का पूत्र निजुक्त किया गया है वो भी गुरु महराज के द्वारा जे कुला चार्ज है यह अव्यक्ति गाय का पालन करेगा और विराशन ब करेशस्तर तो तो गवान के होता ब्रति गवें गया नहीं सतना चाहता तो और कर बिराशन ब्रत्व राशन हमने के मुरु आज की एक वम पस्वोस्ति प्रफ्राज की दीखात ऑ्रके जाए कर आट सोना चाहता है तो रात को सोना चाहता है HEY AASA शावकर बार्ट करके सो र से सोएगा कि ओल मंगलार्ती में खड़ा हो जाए वही महा भागवत हो जाएगा देखिए अंतर पहले से अरभका उसी को बहुत बड़ा डिभोटी माल लिया जाएगा ओई तो फर्स्ट-कलास का भगत है रात भर जग करके भगवान का नाम तो जपे तपस्या तो परे तपत होनी जोग में जिस प्रकार से पचवो की हानी हो जोग में जिस प्रकार से पशवों की हानी होавать ik होती जा रही है और ब्रिक्षों की यह देख करके निश्चित कहा जा सकता है कि मनुष्य पर एक दिन अद्भुद गुपत्ती आएगी उसे भोजन नहीं मिलेगा पानी नहीं मिलेगा पीने को अभी कुछ साइंटिस्ट एनॉंस करने लगे कि इतने काल के बाद मनुष्यों क पीने का पानी नहीं मिलेगा और भोजन भी नहीं मिलेगा अभी मैं पढ़ रहा था अखवार में कॉल फ्लाइट में बैठे बैठे हूँ एक अखवार आ गया तो देखने लगा इसमें लिखा था कितना बिलियन लोग तो अन्न के बिना मर गाएंगे और फिर पानी का उसमें सम लिखा हुआ है तो ये स्वभाविक है होना है मानो जो पात कर रहा है तो उसका फल तो भोगना पड़ेगा जैसी करनी वायसा फल आज नहीं तो निश्चय कॉल आज हम पात कर रहे हैं तो हमारे संतान पर वहा कर시ही रहे और उसको की आप किसी पमसु की हत्या के कर लहें, तो आपका सएर है उस पाप में, कुछ पापी ऐसे हैं, मनुस्य चार में लेकिन पवसु का चमड़ा पहनते हैं, कोट लगाती, अपने को गरम रखने के लिए, जाड़े के दिन में, सरम नहीं आती, मनुष्य से बना हुआ, तो पवसु का चाम पहन रहा है, और उभी मरे, काटे हुए, कशाई खाना में काटे हुए पवसु का चमड़ा पहन रहा है क्या उभी पवसु की हत्या कर रहा है, वो हत्या उभ्यक्ति नहीं कर रहा है, जो कोट पहन रहा है, उभी पवसु घातम, केशव धृता, बूध शरीर, जय जगदी सहरू, जय जगदी सहरू, जय जगदी सहरू, निंदसी जग्य बिधे है, जो जग्य की बिधी सास्त्रो पशु के जाते थी उसको फिर रिशी लोग मनुस्य बना देते थे, पशु का सरीर हवन करके उसे मनुस्य का सरीर मिलता थे, लेकिन उसकती नहीं थी, फिर भी लोग पशु के हत्या कर रहे थे, केवल जीव को संतुष्ट करने के लिए, सदय हिर्दय दर्शित पशु घातम, इन भगवान का हिर्दय द्रवित हो गया है देखकर, तब उन्होंने आकर के बेद के अथर्टी को ही रोक दिया, बेद के विशे में चुप रहे, उन्होंने साब कहा के हम यह नहीं मानते हैं कि किसी पशु की हत्या करना या उचित है, तो उनके सामने बड़े-बड़े विद्वान तर्क में हार गए, बड़े-बड़े पंडित, और इस तरह भगवान भुद्ध ने पशु हत्या पर अंकोष लगा दिया, रुख गई हत्या, पर आज आश्चर्ज की बात है कि अपने को बहुद कहने वाले लोग भी मान्स एक अधूत आश्चर्ज की बात है, जो अवतार ही पशु हत्या रोकने के लिए हुआ, उन्मी के फालोवर बन करके और मान्स खाते हैं, यह बहुत भारी आश्चर्ज है, तो भगवान का अवतार हुआ पशु हत्या रोकने के लिए, पुरिशद्र को गोपाल बनाया गया है, गोवान का पालन करना वाला है, इसलिए मैं इस बात पर बिसे जोड़ दे रहा हुँ, एक राजा का लड़का, जो राजा के बाद राजे का अधिकारी होता है, पर गुरुज ने सलाह दिया कि नहीं, इसको गायों की रक्षा में ने जुक्त किया ज़ए, और उो कर रह कि एक दाप्राविशत गुष्ठम सारदूलो निशिवर्सती, एक दिन की बात है, रात्री का समय था, बादल घंगोर चाय था आकास में, इसलिए अंधकार चाय था, बादलों के चाने से, और तारों का प्रकास नहीं आ रहा था प्रत्री पर, प्रकास का नमों निशार न नहीं था, उसी समय एक बाग है, गववों के जुंड में परवेश किया, जिन गववों की रक्षा प्रिसवद्र कर रहे थे, उन ही गववों के जुंड में एक बाग आ गया, बाग का स्वभावी का हार है मांस, वो पसूँओं का मारता है, खाता है, यहीं उसकी जीवी का प्रशवद्र पहरा दे रहे थे, बरशा हो रही थी, घना अंदकार चाया था, बाग के परवेश करने से सयाना गाव उत्थाया भीता स्ता भ्रमुर ब्रजे, बाग जब परवेश किया, गाई के जुन्न में तो गविज डर गई, और गविज शो रही थी, वो जग करके दागने लगी, सयाना गाव, गवव के विशय में कहा गया है, सोई हुई गव, प्रते एक जीव सोता है वास्ता है, उनके सोने का ढंग अलग-अलग होता है, लेकिन सोते हैं सब ही लग, गवव सोती हैं, इसको हम लोग ने देखा है, उनके आखें बंद हो जाती हैं, और सो जो जोती हैं, तो जो बाग परवेश किया गवों के जुण्ड में, तो गवों घवरा करके रात्री में इधर भागने लगी, गवों के भागने से फ्रिसद्र तुरंत ही तलवार लिये थे, उठ करके और चले, वो समझ गए कि कोई बाग आया है, बाग आया है, बाग जब गवों के जुन में आता तो वो बोलता नहीं है, चुपचा पाता है, लेकिन गवों जब इस प्रकार से बिजुग गई, भागे इधर अधर तो फ्रिसद्र गया एक एम ले करके कि यहीं पर बाग है, और कैसे और पता चल गया कि बाग इस साइड में है, कि एकाम जग्राह बलवान साच्चुक्रोस भयातुरा, एक गाय को बाग पकड़ लिया, जब पकड़ लिया, तो गाय विचारी रम्हाने लगी, चिलाने लगी गाय, तो उसी का लक्ष करके प्रिसद्र बहुत बेग से बढ़ है, बाग को मारने के लिए, यह अभी एक अधूत बात है, बाग है को तलवार से मारने के लिए प्रिसद्र चल दी, इतना बलवान थे वे, इतना साहस था कि बाग को मार सकते थे, समर्थ थे, तो तलवार लेकर के वे चले बहुत जोर अभी ससार हा अभी ससार कारते अभी ससार के बहुत जल्दी जल्दी चले तस्या क्रंदितम सुर्त्वा प्रिशर्द्रो भी ससार हा गाय के क्रंदन को रोने की आवाज को सुनकर प्रिशर्द्र चले बाग का बद करने कले गाय को छुडाने कले खटगम आदाय तरसा वे तलवार लेकर बड़े बेग से चले लेकिन प्रलीन ओडूगडे निसी वह रात्री का समाय था और ओडूगड भी प्रलीन हो गय थे बादल में घंगोर बादल चाया था इसलिए गाय जब रहा रही थी तो गाय को लक्ष करके गाय अंदकार चाया था अजानन अहन बभरो सिरह सार्दूल संगया प्रिशाद्र वेचारे नहीं जाने वेश बाग यही है और यहीं पर है इसलिए उन्हने अपने तलवार का वार कर दिया और गाय का मस्तक कट गया और व्यागरोपी ब्रिक्ण स्रमडः और बाग भी ऐसा था उसका कान कट गया निश्त्रिंसाग्रतः अग्राहतः ततः निश्चक्रान भीतो भ्रिशं रक्तम पथी विश्रिजंग जब उन्होंने तलवार से मारा है तो उनको अंदार्वार का प्रिशंग प्रिशंग आज नहीं आया गाय कामस्तग कट गया वह गाय अब कुमारी गाय थी बाची थी उसको पड़ पकड़ा था हुड़ उस्सीके गर्दन पर प्रिशम्द रकी। तलवार का जो अग्रहाग था वो बाग के कान पर लगा कान उसका कट गया। और बाचि का गाय काम पूस्तर कट गया। तो जो पार किय के वे हिसकी वह समझ रहते के वाग काम पूस्तर कट गया। यही माननेता रख्या थे। लेकिन निश्चक्राम भिशंप्रीतो रक्तम पथी समुष्रिजम मन्यमानो हतम ब्याग्रम प्रिशद्रह पर वी रहा। प्रिशद्रह जो बड़े बड़े विपक्ष के भीरों का मरदन करने वाले थे। वो यही समझे कि बाग हमारा गया। लेकिन अध्राक्षित स्वहताम भभूं ब्यवस्ठा यां निशी दुख्यता यां जब निशा बीत गई, रात बीत गई तो उन्होंने देखा, अरी तो गाय का मस्टकट गया वहुत दुख्यी हृ। अंजान में यह पाप हो गया। अपने समझ से वे- गाय की लक्षा कर रहे थे, लेकिन तो इस कारण से दुखी तो है, बहुत दुखी थी, अपना सीर पितने लगे, चेपटाने लगे, हाय हाय, मेरी द्वारा इपाप हो गया, यह ख़बर राजधानी में गई, महाराज मनु के पास, और गुरु बसुष जी के पास, वे सब आये, देखे, तो तम ससाप कुलाचा करजह, कृता गसम अकामता, यद पी प्रिसर्द्र, अनिच्छा पुर्वक्त, कुछ संकल्प से नहीं, बलकि भ्रह्म से पात कर बैठे, तो उनके गुरु महाराज वसिष जी उनको साप दिये, क्या साप दिये, नच्छत्र बंधु, सुद्रस्तन, कर्मना, भविता मुना अमुना कर्मना, तुम इस कर्म से सुद्र हो, यहां तो कि तुम छत्री आधम भी नहीं हो, नच्छत्र बंधु, तुम यह भी नहीं कहा जाएगा कि तुम एक अधम छत्री हो, नहीं, नहीं, तुम छत्री नहीं हो, तुम इस कर्म से, अपने ही कर्म से, तुम सुद्र हो ग जो कुछ भी किया बिलकुल उचित किया। यह ऐसी बात नहीं थे किवाल पुरिसारद्र को डंड दिया जा रहा है। हावी समाज को यह शिक्षा दे जा रहे हैं भूल करके भी गौबद नहीं होना चाहिए। भूल से भी बद करना पाप है। अब आज जड़ा विचार कीजिए कि जो इस तरह से योजना बना करके और कई तरह से सरकारी सहायता प्राप्त करके पस्वों की इतनी बड़ी हिंसा की जा रही है। यह कितना बड़ा घोरपाप है। फिर भी मनुझ सोचता है हम सुखी होंगे। हम सुखी होंगे। अब इपंच वर्षिय जोजना में इतना विकास हुआ है। इतना विकास हुआ है। सब हेल जाओगे नरक में। जीवित ही इतना दुख मिलेगा जिसके कोई यार पर नहीं होगा। पर तेक व्यक्ति लगा हुआ है कि दुख चला जाए। लेकिन दुख जाये गा नहीं। इस प्रकार का पाप करने से, जहां योजना बना करके विदुवत प्वस्वों के हत्या की जाती है। पर मांस की सप्लाई की जाती है, खाया पिया जा रहा है, पकाया जा रहा है। वहां क्या सुख किया सकती। भूल में गव की रक्षा करने में जब प्रिशारद्र से ये पाप हो गया, फिर भी बसिष्ट महराज ने उनको कहा कि तुम सुद्र हो गया। मतलब छत्रियक जैसा तुमारे साथ बेवार नहीं किया जाएगा। ये दपी गुरु बसिष्ट देव तरिकाल दर्सी महत्मा थे। वह सब जानते थे। इसने जान बुझ करके पाक नहीं किया। फिर ये दंड अवस्यक था। इसको समझदार आदमी समझ सकते हैं कि के में दंड देएगे। दंड जरूरी था। अन्यों को सावधान करने के लिए। आजकल जैसे देखा जाता है कोई व्यक्ति महापापी है, हजारों लोगों का बद किया है, बद करने के चेश्टा किया है। फिर भी उसके जीवन की रक्षा होनी चाहिए। देखे। तो आगे दुसरे लोगपाप करने के लिए फिर हो जायेंगे और दुसरों का बद करन के लिए। यह दंड विधान जो है, यह बिलकुल सास्त्रिये चाहिए। यह दंड होना ही चाहिए। क्योंकि जनता को सुड़क्षित रखना है, सब को ठीक से सुकर्म के पत पर चलाना है। तो अगस्ते एक है। निर्दोस सर्वता निर्दोस फिर सद्र को दंड दिया ग पुर्वसिष जी अभी जानते थे कि यह लड़का वास्ते में बहुत महान बेक्ती है। और भविश भी देख लिए कि यह भगवान कृष्न का परम भौक्त है। और आगे भी होगा। इसलिए भी उनने दंड दिया। अन्ना था यह लड़का यदि लाज काज में फंस ज पाएगा। उनने यह भी देख लिया। इसलिए यह दंड दिया। नच्छत्र बंधु सुद्रस्तम कर्मणा भाविता मुना। अमुना कर्मणा तौं सुद्र भाविता। तुम सुद्र हो। एवं सपंतम एवं सब्तस्त गुर्णा प्रत गृनत के तांजली। प्रिशद्र इतने महान पुरुस्त है। एक तो उनने गायों का पालन किया था। गाय का पालन स्वें भगवान किये। भवान क्रिष्न का मुख्य काम हगे गोपाल। तो गोपालन। इस तरह से बहुत पवित्र कार्ज किया था। और देखे दूसरी विशेस्ता। गुरु जिने साप दे दिया। यदि चाहते तो फिर सार्द्र भी साप दे सकते थे। गुरु बशिष्ट दे। लेकिन उनने ऐसा नहीं किया। प्रत्य गृनत-कृत-कृत कुछ भी बडबराय नहीं, कुछ भी साप नहीं दिये, गाली नहीं दिये। आजकल का कोई सिस होता तो कहता है। मेरी क्या गलती है कि तुम ऐसे बोल रहे हो। हमने क्या गलती है। हम तो गाही की रक्षा कर रहे थे ना। गुरु होकर के और ऐसी दिलबुद्धी रखते हो। आजकल का तो सिस जरूर कह देगा। यह सामने नहीं कहें परोक्ष में तो कहेगा है। पर प्रिसर्द्र अपने गुरु की बात को, दंड को, कृत अंजली प्रत्य ग्रिहणा हाथ जोर करके स्विकार कर लिए। अंजली ऐसे कहते हैं। कृत अंजली प्रत्य जोर लेना है, प्रतिकार नहीं करना है। और स्विकार कर लिए। और अधारयत ब्रतम वीरो उर्ध्वरेता मुनि प्रियम। और उसी दिन से प्रिशाद्र ब्रत धारण किये। क्या ब्रत मुनि प्रियम ब्रतम। क्या ब्रत है उर्ध्वरेता। ब्रमचर्ज पालन का ब् और जो लंपट हैं, भोगी हैं, उनका बृत क्या है? उनका बृत है भ्रमचार्ज को खंडन करना, जैसे भी हो भ्रमचार्ज को नाष्ट करना, लेकिन मुनियों का ये बृत है, उनको बहुत प्रिय लगता है, अपने वीर्ज को उपर उठाते हैं, अपने मस्तिस्क में उठ उनकी सकती करोडों गुमे बढ़ जाती है, जो व्यक्ति वीर्ज का छरण नहीं करता है, अपने सरीर में रक्षय करता है, और एक ऐसे बिंदू पर वीर्ज होता है, यह तो अधव पात होगा, और उपाय किया जाए, उपर जाएगा, तो उपर जाने पर, जब मेधा में जाएगा, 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 जाए वह वास्तरिक बीर है, तो इनको प्रिशार्द्रकोः शुपदेव जी कहते हैं कि बीर हुआ उस बीर ने धारन किया, अधार्थम बीर उर्ध्वर्यता मुनियप्रियम, मुनियों का यपड्रिय ब्रत्व है। वे भोगों के लिये ललाइट नहीं रहते हैं। ब्रहम चर्युट का पालण कहुन कर सकता है। उसका एक बड़ा आधार है जो जिवा पर विजय प्रयप्त कर सकता है। जो ब्रहति की चाहता है कचर-बचर खाना जैसे तैसे और हमेशा खाण, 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 भाण .. और जीवन का जो सबसे बड़ा लक्ष था उसमें में लग गये वासुदेवे भगवती सर्वात्मनी परे मले एकांतित्वं गतो भगत्या सर्व भूद्शुर्थ समा प्रिसर्द्र भगवान स्रीक्रिष्म के वासुदेव के अनन्य भगत हो गये सब्सक्रिण आनाम्य भागत एक अंतित्वं गत्व एकांतित्व का मतलब है भगवान क्रिष् publi ही केवल अपने इंद्रियों को रखना प्रदी को कोई को अजो ऑन के गुनवाद में को कान को कता पाइर को उनके तिर्थे यादि में भर्मर करने में, इसको कहते हैं एकांतित्वर्थ, जिसके इंद्रियों का अभ्यापार केवल भगवान में अभनिविस्ट हो, भगवान में लगा हो, तो है एकांति, एकांत भक्त, अपनी भक्ती के प्रभाव से वे अनन्य हो गया बाषदेव कैसे हैं, बाषदेव भगवति, वे च्छा आश्वर्जों से पूर्ण है, बाषदेव जी के पूत्र है, भगवान स्री कृष्ने, च्छा आश्वर्जों से परिपूर्ण है, अथ्वा सब को जन्म देने वाले, सब को पालन करने वाले भगवान विस्णु, शह आश्वार्जों से परिपूर्ण है, सरवात मनी और सबके आत्मा है, विश्वात्मा है, सबके हिर्दय में रहते हैं, परे, अमले, वे परकृति से पार हैं, और अमल हैं, माया का कभी भी उन पर कुछ भी प्रभाब नहीं हो सकता है, अमल, तो ऐसे प्रभु में अमन्य भक्त हो गया, अमन्य प्रेमी हो गया भगवान के, उनके कुछ गुणे, सुक्देव गो स्वामी बता रहे हैं, क्या क्या गुण थे, सर्व भूत सुहिर्थ, समस्त जीवों के अकारण हिताईशी है, चाड़ासी लग जोनिया में जीव हैं, तो परिशर्द सभी ज अप्षी, मनुष, देवता, दयत, कीट, पतंग, जो भी हैं, सब के हिर्दे में भगवान को देखते थे, और सब का प्रिय करना जाहते थे, इसको सर्व भूत सुहिर्थ कहते हैं, भगवान ने भगवद गीता में अनीक बार ये बात कहा है, बहुत जोर दिया है, जो उच यहांत कहते हैं, सत्रिव में और मीत्र में, सुख में और दुख में, मान और अप्मान में, जो सं होता है, ने मेरा प्रिय भगवाना एशा बोल दो, कई बार बोलेंग गीता में, यह जो स्टंडर में, तो प्रिश्व दृष्ड रगे सर्वा भूत सुहिर्थ से, और करता है उसके लिए चिंतित नहीं होता है बलकुर के उसका निक्सान चाहता है। इसको भी समता कहाने है, अपने सुखदुह के समान, सभी जीवों के सुखदुह को समझना, इसको समता कहाने है, तो प्रिसवर्द्रे सम हो गया, यह मेरा सुत्रु है, यह मेरा मित्र है, यह उपकारी है, यह अपकारी है, यह घाटा में डाल दिया, यह हमको लाभ दिया, इस इन सब भावनाओं से पढ़े थे, सब का हीट चाहते थे, सब की मंगल कामना करते थे. सर्वे भावन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्राणी परस्वन्तु, मा कस्षिद्ध भाग भवेद, इस प्रकार के विचार में उब्लकुल सिद्ध थे. बहगवान कृष्ण की भक्ती में लगे थी, सदा जब किया करते थे, चिंतन किया करते थे भगवान का, हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, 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 हरे हरे, हरे राम, हरे राम, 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 हरे हरे, और सिलसुदेव वो समयन के गुण का और बढ़न कर रहे हैं, बिनूक्त संगह सांतात्मा संञ्यनताक्षो परिग्रह जद्रिख्षयोप पन्नेना कल्पयन बृत्तिनात्मना प्रिसर्थ बिनूक्त संगह सब प्रकार की आसक्ती से पूर्नतः मुख्थ हो गया विमुक्त संगौ है, थैर मनुष्यी का सभ्हाव हो जाता है माया में कि त्यो किसी अस्थान, किसी परस्थिति और किसी भ्यक्ति, किसी बस्तू Essa कि एसकत होता है, उसको चाहता है और किसी किसी को नहीं चाहता है, लेकिन पिरशद्र इन भावनाओं से मुक्त हो गए, बिमुक्त संगह किसी में आसकत नहीं थे, रागद्वे साधी से सुनने हो गए, उनका प्रेम केवल भगवान कृष्ण से था, और किसी से नहीं कि यह व्यक्ति गुर्मान है, इसे प्रे बिमुक्त संगह कहते हैं, और सांत आत्मा, आत्मा मन मन, सांत मन, प्रायह समाधी में रहते थे, भगवान क्रिष्ण के आस्मारन में मगन रहते थे, उनका मन बिलकुल सांत था, और सांत मन की क्या पहचान है, भुक्ति-मुक्ति-सिधि-कामि-सक्वाल या सांत, भगवान क्रिष्ण भौक्त निष्काम अतयव सांत क्रिष्ण का भौक्त निष्काम होता है उसे कोई कामना नहीं होती है संसारिक इसलिए सांत रहता है लेकिन भुक्ति मुक्ति सिद्धी कामिश्वकल या सांत भोग की कामना करने वाला सिद्धी और मुक्ति की कामना करने वाला असा आंत रहता, बेचायन रहता, कामना आग की तरह उसे जलाती रहती है, जैसे कोई व्यक्ति प्रचंड अगनी में पड़ जाए, तो शांती के आशा नहीं कर सकता, शारू तरफ से जलन, तरप रहेगी, जिस जीव के हिर्दा में कामना होती है, कि हमको ये मिले, हमको वो मिले, जलता रहता है, जलने वाला शांत रहेगा है, लेकिन फिर शर्द्र का मौन शांत आत्मा, आत्मा बिलकुल शांत, सुखी थ, भगान की भक्ती से पूर्ण जट्रिप्त थे, संयत अक्ष, अपने इंद्रियों पर उनका नहंत्रन था, अक्षकार्थ है, इंद्रिया, आख् इंद्रियों को बस में रखे थे, समाहिता है, और इसके साथ ही साथ उनका मन बिलकूल भगान कृष्ण में आसकत था, इधर उधर जाता नहीं था, समाहित चित्त, आप परिग्रह, और किसी चीज का वो संग्रह परिग्रह नहीं करते थे, कोई चीज मिल है, तो खाने भार रखते थे, आज खाल लिए, पेट भर खाल लिए, कपड़ा पहनें बस पहनें, और दो इस संग्रह नहीं, अगर कुछ मिला तो दे दे देते थे, सर्व भूत सोर्त है, तो दे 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 दे, कभी संग्रह नहीं करत इतना संग्रह करेंगे, इतना ज्यादा द्हनी कठा करेंगे, इतना ज्यादा धनी कठा करेंगे, ग्रिहस्तों के लिए भी महाम कह रहे हैं, उनके लिए भी आ एक फाशी है। कि चाहिए व्यक्ति को कि अगर धन बढ़ है तो दुसरे को उपकार में लगाता जाए उसे उपकार होगा एक दोहा में कहा गया है कि पानी बाढ़ है नाव में घर में बाढ़ है दाम दोनों हाथ उलीचिये यही सयानों काम कि अगर कोई नौका से यात्रा कर रहा है और नौका में पानी भरने लगा तो बुद्धिमानी इसी में है कि दोनों हाथ से पानी को बाहर करें नहीं तो पानी ही नौका को दुबा देगा और उस पर जो व्यक्ति सवार है उट तो मरेगा है यह नहीं किसी को सुचना चाहेए पानी नौका में पानी भर रहा है पीएंगे खुबा नंद से नहाएंगे इसी में अर दूब जाएगी इसी तरह से लोग सुचते है कि अमारे घर में आम्दानी बहुत है एतना बायंत में हा यह हा क्मा इसे है आनन्स जिन्दी कोटेएगी लेकिं वा पैसा ही दुख का का एक तो मरक मिले ही जाएगा वो इतना निश्चित है और दूसरे इस जीवन में भी अपने सबंधी भी बैर ही हो जाते हैं, चोर बदमासादी की दुष्टी पढ़ती है, वो दुखी ही रहता है, देखा गया है, तो प्रिशार्द्र इस जाल से तो मुक्त होई गया थे, और आप परिग्रह में रहा है, कोई परिग्रह में है, तो प्रस्ण होगा कि जीते कैसे थे, तो सुद्देव गोश्वामी कहते हैं, जद्रिछे पणने ना, कल्पेन भृति मात्मना, इस्वर का विधान है, व्यक्ति को भोजन मिलेगा ही, मिलेगा, और बस्त्र भी मिलेगा, यह इस्वर का विधा, इस्वर भी इस तरह से जीव का चला रहा है, तो जद्रिछ्च्छा बृति कहते हैं, अपने आप बिना प्रयास के, और यहां तक कि बिना मांगे भी कुछ मिल जाता था, उसी से आत्मना बृतिन कल्पयम अपनी जीव का चला लेते हैं, कहीं भी टो खुमाज में घोमें, और समाज को पता चल लेता हैं इस व reflecting क्रशक नहीं है, तो लोग खाने को दे देते हैं आएं पानने को दे दे देते हैं, और काई दीश्त जीव काई ठाना भी देते हैं, कुछ लोगों के घर फाल तो जहां तहां तहां बना कर के रखेगाए होते और कहा कहा रहें, विष्वरूफ ठोड़े हो जाए理, रहा भी रहें, यह रहां भी रहा ही तो उत दिना ही पड़ता है, यह इसने किसी दे देते। साध्ण को भिशेश देते, यह दुषरे देने से डरते है यह दफल कर लेगा। आत्मनी आत्मानम आधाया आत्मा को अपने को या पिले मन को चीत को आत्मनी सब्सक्राइब करते हैं। श्री कृष्ण में आधाया पूर्म तरह रख करके रख चुके थे अपने को भगवान में रख चुके थे अर्थाथ उन्ही का चिंतन करते थे। ज्ञानत्रिप्तः ज्ञान से त्रिप्तः सबसे बड़ा सटिस्फेक्शन यही है। ज्ञानका आर्थ होता है भगवान के संदर्ज, भगवान के क्रिपा, लीला, आधी का जो अनुभव है, एक्स्पेरियंस है, इसी को ज्ञान कहा गया। पुरिषर्द्र भगवान के ज्ञान से त्रिप्तः, उनकी संदर्ता अपने मन में देखते थे, भगवान से मिलते थे, उनका चल्रच होते थे, बाते करते थे, मन में, तो भगवान से मिलने वाले सुख के अनुभव में मगन थे, ज्ञान त्रिप्तः, भगवान के आपते हैं और देखते हैं यह हैनों से तो यह संसपरसजों भोग नहीं नहीं संसे आपट भोग हैं यह दुख की जूनियान सुखी कौन है गीता में भी भगवान बारं बार इस बात को बताए जो कामनाओं को त्याग देता है वही सुखी है एक तरफ कामनाओं का त्यागा हुआ ब्यक्ति है और एक तरफ कामनाओं के पूर्ती में लगा हुआ ब्यक्ति है अनेक कामनाएं हैं और उनके लिए अथक प्रयास कर रहा है ये काम है ये इचा है तो इसकी पूर्ति के लिए ये करो ये करो ये करो ये करो और एक तरफ कामनाओं का त्याग कर दिया है भगान कृष्म गीता में कहते हैं कि वह जो कामनाओं का त्याग कर चुका है वह सुखी है, और कामनाओं के लिए जो जुद कर रहा है, कि अब इस कामना की पूरती कर लें, पूरा दिल्ली अपने बास में कर लें, पूरा अमेरिका हमारे बास में हो जाए, अब हम चंद्रमा पर पहुचकर सुखी होंगे, यह होंगे, तब तक बार करके चला जाता है, आज तक जितने भी लोग इस तरह के हुए कामना वाले हुए हाहाकार करते हुए हाय करते हुए मरे, कोई आनन्द से नहीं मरा कि ठीक है में कामना पुरी हो गई, आपने सुना हो कुछ साधु महात्मा, भगवान के भग तवे आनन्द से शरीर छोडते हुए, उत्रिप्त रह आप ले जाना हो भगवान को ले जाए यह रखे उनकी जो हिच्छा है लगिर हमको यहां की कोई ज़ववत नहीं है, तो कामनाओं से एक जुध करने वाला ब्यक्ति है, कामनाओं से नहीं के अनुखूल होकर जुध करने वाला, काम उसको नहीं चाहता है, यह बस्तु जाहे कितना भी मांगा हो, तब मैं सुखी होंगा, यह मन अमसासन करता है, और मन के अमसासन व्यक्ति काम करता रहता है, तो पिरिशार्द रहे ज्ञान तृप्तित है, ज्ञान सबसे बड़ा अमृत है, भगवान से मिलने वाला ज्ञान, अनुभाव यह दिभ अमृत है, जैसे श्रिमत भागवतम की कथा है, तो हम लोगों का अनुभूत विशा है, कभी-कभी भगवान की लिलाएं सुन करके, ज्ञान की बात सुन करके, ऐसा अनुभा होता है कि संसार में हम लोगों से पढ़ करके सुखी कोई नहीं, ऐसा अनुभा होता है, इसको कहते हैं आत्मनी आत्मानम आधाय ज्ञान त्रिप्तह समाहित विच चेहर मही मे तंजड़ां वधिराकृति तो इस Krishnbhavna भावित दसा में विचरम कर रहे थे गुमते थे जहां तहां और अपने को जड़ां वधिरवत जड़ां वधिराकृति अपने को आएशे दिखाते थे एक संसार में लोग यह समझते थे कि बिल्कुल जॉड है, जॉड मतलब मुर्क, इसको सरीर का भी ध्यान नहीं है, लंगोट पहन करके भी घुमते थे, यह कभी बास्तर नहीं है तो नग नभी घुमते थे, जॉड बास्त लोग कहते थे इसको पहनने का ध्यान खाने का ध्यान नहीं है, घर बनना चाहिए, विभा करना चाहिए, बाल बच्चा पुसना चाहिए, इसको बिल्कुल जॉड नहीं है, जॉड है, और अंध बधिडाकृति, और कभी-कभी अंधे जैसे बिभार करते थे, देखते थे, लेकिन देखते हुए भी आप कौन है क्या है, इसलिए पुछते थे, कि लोग यह न जान जाए कि यह देखता है, तो फिर टीवी पर बाइठा देगे कि यह देखो, इसलिए वो अंधे जैसे रहते थे, अंधे जैसे, दिखाते थे अपने को, जिसे लोक में बिच्छे पना हो, बधिराकृति, कोई पुस्ता थ कावना कि यह न जाना है, कुछ भी नहीं सुनते थे, सुनते हुए भी भाहरा जैसे रहते हैं। जानते हैं इसका एक बहुत बभाए होता है, अगर काबिल बनेंगे, अगर किसी को पता लग जाता है, कि यह राजा का लडगा है, तो लोग लाते है अपने घर में शागत कर अपने को बिरक्त आजमी को चाहिए कि अपने को समाज में कभी बाहरा जैसा रखे, कभी अंधा जैसा, कभी जोड जैसा, अगर अपने को ज्यादा कादिल दिखाएंगे तब तो दर्बार में पकड़ कर जाएंगे, तो सबस्परहें, कहावत है, जनी की गीत आईव न दरबार ढदाके जाईव, एक गायक था, तो उसको राजा दरबार में बात बार बार बुलाया करता था, राजा को गीत सुनाओ, गीत सुनाओ, गीत सुनाओ, गीत सुनाओ, गीत सुनाओ, उसके करमचारी हमेशा पकड़ कर ले जाते था, तो दूसरा व्यक्ति सोचा कि बाप्रिवापी अच्छा गीत तु इसको राजा के कार्मकारी पकड़ कर हमेशा पलसान करते हैं तो हम तो भी आणे गाये नहीं नहीं आए इसलिए मुझे राजा पकड़ करना ही ले जाएगा कहवत कार आद्य है कि नीक गित जाए , ये पताते हैं अगर मानली यह बताते, कि मैं राजा कर लड़का हूं, मेरा नाम पिरशार्द्रा यह है, वो है, तो कोई भी विवेक्ति उसका भी बाह कर देता है, अब फिर उसको ध्वान अदिदे करके और फिर वही माया के पत्ने पंसा देता, तो इस तरह से जब अपने को जोड बधिर करते हैं, इस तरह से जीवन धारन करते हुए, भगवान के भक्ति के आर्नंद में भी भोर रहते थे, एवं ब्रितो, बनम गत्वा, द्रिष्टवा, दावागनि मुथितं, तेनों प्युक्त कर्ण, ब्रुन, हत्राप, परम, होनी, इसी दसा में एक बार वे बन में गये, भगवान के भक्ति से पूर्ण मनुरत हो चुके थे, कामनाये पूरी थे उनकी, भगवान के परम, अनन्य भाक्ति थे, देखे की दावागनी लगी हुई है बन में, चौरों तरफ आग की प्रचंड लप्टे उठ रही है, उस आग के बीच में जाकर खड़े हो गये, और तेनों उप्युक्त कर रहा हुए हुए उससे इनकी इंदरिया जल गए, सारा सृरी जल कर राक हो गया, वो अन भाव कर रहे है कि शरी जल रहा है, लेकिन जैसे हम खुर्ता उतार कर कर रहे है और उस तरह से उनकी अन्भव बराद, देह जल रहा है, और ये तो भगवान श यह बेटा जो पहले गायों की रक्षा किया और बाद में भग्वान की भक्ति में लग करके और अपने शरीर को स्वयम ही दावागनी में जला दिया परम गत्म और भग्वान का धाम प्राप्ति किया स्रमत भागवतों में कोई इतिहास कथा कहानी के रूप में नहीं दिया गया है यह वास्तों में यह दिखाए गए कौन भ्यक्ति भगवान से कितना प्रेम किया किसमें कितना बहराग आया ग्यान आया भागवत का यही लग्षा इसलिए भगवान ब्यद्व्यास देव ने इ जब गो पालन कर रहते हैं उस समय भी रात में जग करके निंद नहीं लेना या भी बहुत भारी भोग का त्याग है है ना अदमी को निंद कितनी प्यारी होती है उसना चाहता है और विशेश करके भोवर में तो और लोग प्रचंड आवेश में आ जाता हैं निंद के कभी-कभी लोग खाना भूल जाते हैं कोई खाने के लिए जगाता है तो ओब नहीं खाते नहीं खाते नहीं हैं फचेए नहीं है इतना राश एल है उस निद्रा में एतनна रासु गतना को प्रिशर्द्र्म्रत गोई तिल तिलाजली दे दिया थै किसक्षी गव म अता की रख तो बजपन से ही जो जो ऐसा है किशोर अवस्ता से ही तो क्या कहना बाद में भगवान का अननने भगत और शरीर को जला करके भगवान के धार्म चले गए तेनों पयुक्त करनों ब्रह्म प्राप परव मुनी वे मुनी थे फालतू बात कभी नहीं बोलते थे ऐसे मुनी फ्रि भगवान से किशन के लीला में प्रवेश की है और विभाइकुंट चले गए तो शुदेख जो को स्वामी कथा तो इसलिए अपुत्र रह गए तो भगवान के धाम में चले गएं उनको सुदुन की सुना और पिर सुदुन के बारे में उनका कहना यह कि वो बिभाह नहीं क इसलिए अपुर्त्र रह गया, यह तो भगवान के धाम में चले गया, उनको सुद्र छाट देया गया, इसलिए विभाया दिवनका नहीं हुआ, नहीं किये ही वास्तों में, वह स्वयम ही मुनि अधारयत ब्रतं उर्द्वन, मुनि प्रियम, वह बीर ब्रत धारन किया, स्वय प्रियम ही विभाय नहीं किये, भगवान की भक्ति में लगया और अपनी सही अपने देह जला कर भगवान के धाम चले गया, तो एक पुत्र की कथा हुए, पिरशाद की, जिनको कोई पुत्र प्रात नहीं हुगा, दस पुत्रों में से एक की कथा यह पुरी हुई, दूसर विभाह, कवि, कनियान विशेष्ण निस्पीह, विशिज राज्यम सहबन दुभिर्वन हरुन्, निवेष्य चित्य, निवेष्ण चित्य पुरुसं-प्रुसंस्वरोचिसं, बिवेष्ण कैस्अर बया परंगत, मन Cómaھ Roma का सबसे छोटा पुत्र भी कि पमा भगवान का हृगत था, ये मनु महाराज के पुत्रों की खणा सुनाई जा रही है जो परम बिवक्त और कृष्ण के भगत, कभी नामत पत्र है कभी लामत पुत्र है, कनीयान सबसे छोटा था, कनियन कार्थे सबसे छोटा है, सबसे छोटा है कमी था, विसेयस निस्प्रिया, विसे भोगों में बिलकुल निस्प्रिया था, कोई इसको मतलब नहीं था, पुरा-पुरा विराक्त। विसिर्य राज्यम सहब्वंद भीर वनम विवेश निवेश चित्ते पुरुसम स्वरोचिसम वह कभी अपने चित्त में परम पुरुस स्वयं प्रकाष भगवान हरी को निवेश्य प्रवेश करा करा दियत। अपने हिर्दय में भगवान कृष्ण को प्रवेश करा दियतार था, हमेशा चिंतन करता रहता था, और सहब्वंद भीर राज्यम विसिर्य राज्य छोड़ दिया, नहीं लिया। उसको भग के अनुसार, छोटा भगह सोग हां तो उसको भी राज दिया जा रहा था। तो कभी कभी दिया गया, लेकिन कभी राजश्विकार नहीं किया, बलकि अपने भाई प्रिशर्द्र के साथ ही ये भी घर से निकल गया, यहां बंधु भी ही काततपर्ज दो किया जाता है, एक तो आदर के लिए प्रिशर्द्र को बड़ा मानता था, पुझ्य बानता था, अथवा जिस समय कभी घर से निकल रहा था, तो उसके और भाई या बंधु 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 कुछ दूर गये, निकलने के लिए ये अर्थ किया जाता है, तो बंधियों के साथ राज छोड़कर निकल गया, ओलोग बाद में लवट आ है, लेकिन यहां बनम विबेसा, बन म अधियान का परमभग और विशेश निस्प्रिया खान, पान, सवारी, भोग, बिलास, इस्त्री संग आधि से कोई मतलब नहीं था, इस राज्यका त्याग के अथवा बंधु के साथ राज्यका त्याग किया, नि घर द्वार आधि की ममता, भाई आधि की ममता नहीं रही, इनके साथ राज्यको छोड़ दिया, राज्यको छोड़ा, इसके साथ अपने आठ भाई घर में थे, इनको भी छोड़ा, प्रिसर्द तो घर से निकल गय थे, चले गय थे, एक्षाकु महराजादी को छोड़ा, इनकी भी ममता नहीं किया, कि भाईया लोग हाँ, इनके अपना बंधुभीर, राज्यको विषिर्ज्यको वनम विवेश्ण, क्या करके स्वर्वोचिसम परंपूरुसम हिर्दये निवेश्या, चित्य निवेश्या, परंपूरुस भग्वान को जो स्वें प्रकास है, उनको अपने हिर्दय में बसा लिया, निरंतर उन्ही का चि किसोर अवस्था में हिं भगवान क्रिष्न को प्राप्त कर गया, कैसोर वया, परंगत, परंगता मतलब बैकुंट गया, भगवान का पार्षद बना, तो मनु महराज के दो पुत्रों की कथा पुरी गए, प्रिसाद्र और कभी, अभी सध्या में अभी पांच पुत्रों क अभी बनसावली का वरण है, वो मैं करके ही बिराम लोगा, वो उतना विस्तार से नहीं है, अब सुनें, यह लगू करम से चालू किये हैं, सुपदेव गवास्वामी बनसावली का वरण छोटे से चालू करके बड़े तक ला रहा है, एक छवाकु महराज का वरण बाद मे करेंगे, फ़ले छोटे-छोटे से चालू किये हैं, इस शिर्धर स्वामी की कहते हैं, लगू करमात से बढ़न करें, करुषात मानवाद आसन कारुषा छत्र जात्या, उत्तरा पत्थ गुपतारो, ब्रहांडिया धर्म बद्सला, ब्रहांडिया धर्म बद्सला, करुष न करुष से कारुषा नामक छत्रिय जाती हुए, करुष के बंसमें, ऐसा नहीं हो या कोई सुद्र हो गया, ततकाल सुद्र की कथा कह चुक है, इसलिए भ यहां पर कहते हैं, इस पेशल, कि करुष के पुट्र जो हुए, सब छत्रिय हुए, उत्तरा पत्थ गुपतारो, ब् लक्षक्त हैं, उत्तर भारत के, और ब्रह्मनल्या, धर्म वद्सला, ब्राभणों के परमभक्त थे, बैश्मों के परमभक्त थे, और धर्म वद्सला, धर्म से बहुत प्रेम करते थे, धर्मिक्त, यह चत्रिय जाती हुए, जो ब्राभणों का भाक्त है, और धर्म की च्कृत करतें जैसे गाit अपने बच्चे से प्रेम करती है राजा सद्धर्म वत्ष LazarThe Raja आज के राजा धर्म निर्पेक्ष्य हो गया, धर्म निर्पेक्ष्य का मतलब यह नहीं होता है कि हम अपना धर्म छोड़ दे, कोई दुसरा अपने धर्म का पालन कर रहा है तो ठीक हो भी करें, लेकिन अपने धर्म का तो करना चाहिए, लेकिन आज के राजा से धर्म उपेक उनको धर्म कोई मतलब नहीं है, फिलन अखें मैं उन्मिनिस्टर होगे तो उनको अनवान्जी के मंदिर में नहीं जाना है वाली कवब में जाएंगे जाएंगे, अधर जाएंगे लगे दर जाएंगे लगेजंगे. यह सब बता रहे हैं कि पहले के लोगों में राजकल के लोगों में कितना अंतर हो गया कि धर्म वटसब्त जाald के आप सबकिये में करता थुमा फिज"? तो उसकी रह बहुत प्रसंच Olकोbn सबक्रते थे? मान सम्मान करते थे और स्वैम धर्म का पालन करते थे भगवान का नाम जपना, भगवान का दर्शन करना, भगवान की कथा सुनना, ये सब धर्म वत्सलता है, धर्म वत्सल राजा थे समय, उत्तर भारत के राजे, ते करुष के पूत्र, तीन पूत्रों के विशे में कहा गया, अब कहते हैं, ध्रिष्टा धार्ष्टम अभुद्छत्रम ब्रह्म भुयं गतंचितव, ध्रिष्ट से उत्पन जितने वीपुत्र हुए, धार्ष्ट, ये सब छत्रिये थे, लेकिन पृत्वी पर ब्राभणत्यों को प्राप्त कर गया, देखिए, अद्भूत, अद्भूत करता हुए, ये सब छत्रिये थे, लेकिन अपने सुभ कर्म से ये सब ब्राभण हो गया, अचा, उधर पृषवध्र को सुद्र चाटा गया, तो ये सब भगवान को पागए, पृषवध्र भगवान को पागए, तो कोई अंतर नहीं रहा, गुरु वशिष्ट जो जो व्यवस्था दिये, तो उसे कल्यान ही हुआ, ध्रिष्ट के सभी को धार्ष्ट कहलाए, और इनके बंस में जो सब छत्रिये थे, लेकिन पृषवध्र सभी ब्रह्म भुयं गतम ब्राभणत्यू को प्राप्त हो गया, ब्राभण हो गया सभी, तो वास्तों में ब्राभण ही है, जिसका मन भगवान में लगा है, जॉब कर रहा है, शुद्ध, आहार विचार, ब्राभण है। आज के जुग में कुछ लोगों को अब्जेक्शन होता है कि ये कैसे ब्राभण हो गया, देखिए कैसे भागवत कह रहा है, ये सब शत्रिय में लेकिन अपने कर्म से ब्राभण होगे। महाराज मनु के पूत्र, द्रिष्ट के संतार, अचार पुत्रों कता होगे। और मृरिग, मृरिगस्य बंसा, सुमति, भूत, जोति, ततो, वशु वशु प्रतिकस्तत पूत्र, ओ भवान, ओ भवत, पितार। मृरिग वशु फ depri अचार फिर singular नहीं के पूत्र, सुमति के भूत जोति, भूत जोति के भसु, भसु के प्रतिक, और प्रतिक के पूत्र में अगवान, और इनका जो पूत्र हुए उसका भिन्नाम था ओगवान बाप का भी नाम और बेटा का भी नाम ये कहीं रहा, ओगवान, ओगवान अथा थोड़ा सा अंतर, ओगवान और ओगवत इतना ही अंतर है, दोनों का मतलब ये कहीं है, और ओगवान की एक कन्या हुई, जिसका नाम हुआ ओगवती, उससे सुदर्शन ने विबाह किया, ये कितने पांच पृत्रों की कथा हो गए ना, जिसका पांच पृत्रों की खथा हो गए ना, पांच, कारुष, ध्रेष्ट, और मुंरेगे, और नरिष्यंत के बंस सुदर्शन नरिष्यंता रिक्ष़स्ता स सुथभवा, नरिष्यंत के पृत्र हुई चित्र सेन के रिक्ष, और रिक्ष के पृत्र हुई मिद्वान, मिद्वान के कुर्च, कुर्च के इंद्र सेन, और इंद्र सेन से बीती होत्र हुए, बीती होत्र के पुत्र सत्य स्रवा, सत्य स्रवा के उरुष्रवा, और उरुष्रवा के पुत्र हुए देवदत्र. देवदत के पुत्र हुए अगनी वेश्या, जो सक्षात भगवान अगनी देव ही थे, अगनी देव ही पुत्र के रूप में जन्म लिये, उनका नाम हुए अगनी वेश्या और उनका नेक परसीध नाम है कामीन और जातु करने, एक महान रिशी हुए, ततो ब्रह्मकुलम-जातन आगनी वेश्यायनम रिपा, होस्याद महाराज परिकषित, नहाने रिशी जातु करण से ब्राभण खुल उत्पन हुआ और अगनी व्यष्यायनम इसको कहा जाता था, अगनी व्यष्य के सब्संतान ब्राभण हुए, नरिष्यन तान वया प्रप्तो दिष्ट बंच मता सुनौ। नरिष्यन्त के बंच का बढ़न में कर दिया, अब दिष्ट के बंच का बढ़न सुनौ। बहुत जल्दी जल्दी बंच का बढ़न कर रहा हुए। ना भागो दिष्ट पुत्र स्या करमना अग्वाश्यतान गता। ना भागो दिष्ट पुत्र अन्या। दिष्ट के पूत्र थे, जिनका नाभाग नाम था, आप यह मत समझें कि यह कहीं पूत्र हुए, बहुत पूत्र हुए लेकिन एक नाम गिना रहें परधान के, नाभागो अन्य, अन्य नाभाग, आगे नभग महराज के पूत्र की बंसावली जब गिनाए जाएगी तो उनक यह कहीं नाम कोई लोगों के हो जाते हैं ना, कोई जगा देखा गया, अगर महंदर नाम है तो कोई लोगों के हो जाते हैं, तो नाभागो दिष्ट पूत्र अन्य, दिष्ट के पूत्र का नाम था नाभाग, यह ना भाग, अन्य ना भाग हैं, अम्रिष वाले ना भाग करम ना बैश्यतांगता है य अपने कर्म से बैस्य हो गया है मैं तुredant बदलता जा रहा है कर्म के अनिषार परिवर्त महुं है बैश्यतांगता है न भाग के फुत्र हुए भलंदन जरा बलंदन के व्त्सपृति और बद्स पृति के पुत्र हुए प्रांशु और प्रांशु के पुत्र हुए प्रमति, प्रमति के पुत्र हुए खनीत्रे, और खनीत्रे से चाक्षुस का जन्म हुए, चाक्षुस के पुत्र हुए विविन्सति, विविन्सति के पुत्र हुए रॉम्भे, तस्या और आंविचित के पुत्र हुए मरुट, यह चक्रवर्ती सम्वराइट हुए और अंगिराजी के पूत्र सम्वर्त इनके गुरू बने, उन्होंने जग्य कराया इनसे महाजोगी थे अंगिराजी के पूत्र सम्वर्त. तो मरुत महराज ने ऐसा जग्य किया जैसा जग्य किसी ने भी नहीं किया है मरुत स्या तथा जग्यों न तथा अन्यों से कंजना आज तक मरुत ने जैसा जग्य किया वो ऐसा जग्य कोई नहीं किया मरुत के जग्य में जो भी छोटी बड़ी बस्तिय थी पात्र बेदी या जग्यमंडप का रंड़ा खंभा सब सोना का बना हुगा थी सर्भम हिरन मयम प्वासित जद किंचि चाने सब में सब चीजे बहुत सुंदर बनाए गए थी और सोने से बनाए गए थी सब से अताब मरुत के समान दुसरे जग कोई नहीं किया और क्या विशेष्टा थी अमाद्यद इंद्र सोम है न इसमें डायरेक्ट भगवान इंद्र आहुती ले रहे थे और सोम रस पीकर उनमत हो गए कि यह सोम लता है जो क्योल स्वर्ग में पाई जाती है तो चक्रवर्ती सम्राट चक्रवर्ती लाजा मरुत ने ऐसे जग किया कि सोम रस से तयार किया गया था वाम्रित और उसको पीकर के भगवान इंद्र परमान नंदित हो गया कहने का मतलब यह है यह नहीं समझने चाहे कि आज कलके सरावी जैसे सरापी करके बस लोटने लगे परमान नंदित हो गया और दक्षिना भी दूजाता है और ब्राभन लोग दक्षिना पाकर के मत्वाले हो गया तो बहुत ज़्यादा दक्षिना उनको मिली आमाध्या उधर चल करके करते है तो हवा क्या दिस्ठात परीड़ता ते यही लोग बड़ी भूर्ती से परोश रहे थे सम परीवेष्टार मानुता मानुता क्रीवेष्टार व व व व स देवासदा और सभा में आये हुए लोगों के स्वागता ध्यक्ष कौन थे स्वायम व व व विस्र देवार्जवा देवतार जिंकी पूजा क कि जार वही सम प्वस्तित होकर के सभा सदो की सेवा कर रहे हैं तु इतना अच्छा जग्य हुगा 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 तु इतना अच्छा जग्य हु केवल के धुंधु मान, बंधु मान, बंधु मान के बेगवान, बेगवान के बंधु पुत्र हुए बंधु, और बंधु के पुत्र हुए त्रिन बिंदु, महिपति, संपूर पृत्वी के राजा त्रिन बिंदु, ये त्रिन बिंदु बड़े ही सुंदर थे और सभी अलंबुसा इनको अपने पती के रुपने भजन के, इनके पास आई और इस्वेष्ट अप्सरा से महाराजत्र ने बिंदु ने अनेक पुत्र उत्पन किया और एक कन्या भे उत्पन किया जिसका जो इडविदा भवत, उसके नाम था इडविदा, इडविदा का विभाह वि विष्रवा ने उसके गर्व से धन दम कुबेर को जमू दिया, प्रादया विद्याम परमा रिशिल जोगेश्वरात पितु, कुबेर जी, विष्रवा जी अपने पिता से परम विद्या प्राप्ति किये, चांतरधान होने की अत्वा ब्रह्म विद्या, विषाला सुम्य बंधु चाद धुम्रके तु चतत सुता और कुबेर जी के पुत्र हुए विषाल शुम्य बंधु और धुम्रकेटु विषालोल बंशकृतॷ राजा भेंशाली मिर्बंगयपुरिन यह विशाल के विपुत्र हुए बंस को आगे चलाने वाले हुए और राजा हुए इहुने बैसाली नामक मगली का निर्वाण किया विशाल के पुत्र हुए हेम चंद्र, हेम चंद्र के धुर्मा धुम्राक्ष कि अधुम्राक्षे के पूत्र सक्याम से ख्रिशास्व का जन्द्र और्षास्व का पुत्र हुए साहदेव का पुत्र हुए क्रिशास्व है क्रिशास्व से स्वंदत स्वंदत से अस्व मेध है रिड़स पतिन इस्ट्रापुरसमा प्रग्र्याम गतिम जोगे स्वराश्चित क्रिशास्व से स्वंदत का जन हुआ और स्वंदत भूर्द यो अस्व मेध है जिसने असमेध जग्यों के द्वारा भगवान क्रिष्ण का विष्णु का भजन किया और उनके आराधना करके बैकुंठ प्राप्त किया। और सुम्दत का फुत्र सुमती हुआ, सुमती का फुत्र जनमेज एते वैसाल भुपाला स्तिर्ण बिंदुर जसो धरा। यह सब बिसाल मरेश वे बिसाल के बंसमुत्पन जो महाराज त्रविंदु के जस को धारव करने वाले हैं। अर्था बड़े जसस्वी राजा हुए। इस प्रकाल महाराज मनु के साथ पुत्रों का बैरम किया गया है। महाराज परिक्षित के प्रशन के अंसार सुपदेव को सामी बोले हैं। तो हम लोग को तो सब का नाम याद नहीं हो सकता है। लेकिन एक बार कम से कम पढ़ कर गया। दिमाग में आता है कि अव्यक्ति जग किया। भगवान को प्राक्ति कर लिया। महाराज मरुद के जग्य में इंद्र मत्वाले हो गया थे। ब्राभान परम आनंद में थे। उनका भरती पर नहीं पढ़ रहा था। इतना ध्वान प्राक्ति किये। भोजन परोशने वाले मरुद गण थे। और सभाशतों का स्वागत करने वाले विष्वदेवा लग थे। कौं तीन पुत्र रह गया। साथ पुत्र काटो वढ़न हो गया। जिसमें दो अविभाहित रह गया। प्रिसार्द्र और कभी। और पांच का वढ़न हो गया। साथ पांच तिन साथ और तीन रह गया। तो तीन ने एक नभग तो रही गया। नभग की कथा आएगी। और हाँ ये सर्याती महराज। तो साथ सर्याती और नभग ये नव हुए साथ बन्नाव और दस्ना इक्ष्वाकू महराज। तो उनकी कथा बात में आएगी। अभी पाले सर्याती महराज की कथा आएगी। जिसको कल प्रस्तूत किया जाएगी। हरे किष्णा जाश्री नभग प्रभुपात। हरे क्रिश्णा जाएगी। हरे क्रिश्णा जाएगी। आज तक इस टेडियम में बहुत सारे भवयायोजन हुए हैं लेकिन उस भवयायोजन के पिछे इस शेत्र के रहने वाले या इस शेत्र से झाले से जाएगी। झाले से तक जाएगी। हरे क्रिके तक एक प्रभुपात। कि झाले से सारेleri एस शेक्षी जाएगी। ह Yap réussiागी। झाल झाल